नमस्कार, आप सभी देख रहे हैं The Nagari News और इस वक्त हम आए हैं रामलीला मैदान में, जहाँ पे bangladesh में हो रहे हिंदुओं के हिंदुओं पर अत्याचार को लेकर यहाँ पे प्रदर्शनी की जा रही है। हमारे हिंदू भाई बहनों द्वारा यहाँ पे हम उनसे बात करते हैं, क्या उनकी इस पे प्रतिक्रिया है, क्या वो कहना चाहते हैं bangladesh के हिंदुओं पे जो अत्याचार हो रहा है उसको लेके। अ, bangladesh में जो हिंदुओं पे अत्याचार हो रहा है उसको लेके आप क्या कहना चाहेंगे? क्या उनकी जो उनके लिए हम भारत की तरफ से, हमारी तरफ से क्या उनके लिए, अ, स-, सहायता जानी चाहिए?
जरूर जानी चाहिए। मैं महिला हूँ और वहाँ के वीडियोस देखे मैंने, महिलाओं पे बलात्कार हो रहे हैं, छोटी-छोटी बच्चियों का बलात्कार हो रहा है। उन्होंने और जो हिंदुओं के सामान रख रहे हैं दुकानों पे, उनको क्या हिंदुओं के सामान नहीं रखा जाएगा? तो हम लोगों को वहाँ तक आवाज़ पहुँचानी अपनी कि ना हिंदुओं पे अत्याचार नहीं सहेगा भारत। और हमारे यहाँ भी अल्पसंख्यक लोग रहते हैं, लेकिन वो बड़ी इज्जत से रहते हैं। तो उन्होंने अगर हिंदुओं पे अत्याचार नहीं रोके तो हम इसका बहुत बड़ा उनको मैसेज देंगे, इसलिए हम यहाँ एकत्रित हुए हैं।
हमारा आक्रोश सिर्फ इस बात को लेकर है कि ये हमारा पड़ोसी देश जो है, जिस तरह से वहाँ के संस्थापक की मूर्ति को उन्होंने भंग किया है, तोड़ा है, उसके साथ में किस तरह का किया है, आज वहाँ की जनता को भी कुछ समझना चाहिए। आज हमारे यहाँ की भी जनता को बहुत कुछ समझने की ज़रूरत है। जिस तरह से वहाँ पे सबसे शक्तिशाली महिला के अंग वस्त्रों को उड़ाया गया, मैं उन दुष्कर्मियों, उन दुष्कर्मियों से, उन दुस्साहसियों से, उन इतने भ्रष्ट लोगों से कहना चाहती हूँ कि उन दुस्साहसी, क्या उन्होंने अपनी माँ का दूध नहीं पिया? किस तरह से उन्होंने उन, उस माँ का जिसने उस देश को सींचा है, उनका, उनके अंगवस्त्रों को उछाला है। हम यहाँ पर ये आक्रोश रैली करके कहना चाहते हैं कि हम निकट के मुल्क से हैं, हम इस देश से हैं, हम शांतिप्रिय धर्मनिरपेक्ष देश से हैं, लेकिन चिंगारी क्या आग हमारे सीने में है। हमारे वहाँ के हिंदुओं के साथ में जो अत्याचार हो रहा है, वहाँ के देश के निर्दोष नागरिकों के साथ में जो अत्याचार हो रहा है, मानवता के नाते हम यही कहना चाहेंगे कि हमारे देश की तरफ से पुरजोर उनका विरोध किया जाए, पुरजोर उनकी सहायता की जाए और एक्शन लिया जाए। वहाँ की जो अभी तत्कालीन सरकार है, उनसे मैं कहना चाहती हूँ कि यह समय रहते हुए जाग जाए और इस तरह के हमारे हिंदू भाई बहनों के साथ में जो वहाँ अत्याचार हो रहे हैं और मानवता के नाते पर उसे रोकना चाहिए, तुरंत से तुरंत रोके। और भारत माता की जय।
जिन, जिन दो छात्रों ने वहाँ पे, आ, ये हिंसा की आग लगाई थी, वहीं वहाँ पे अभी मंत्री के रूप में चुने गए हैं, उसको लेके क्या कहेंगे आप?
ये देखिएगा कि आप, अ, जो चुने गए हैं, ये चलता कहीं जो चार चक्र है, ये जो कुचक्र है, वो चलाया कहाँ से जा रहा है, इसको हमें देखना होगा। हमें इसके तह में जाना होगा कि ये कहाँ से हो रहा है, किस तरह से ये नापाक इरादों वाले देश जो करना चाह रहे हैं वो इस तरह से करके उन, उन्होंने तो किया है, उन दो ने, दो ने नहीं, कई हैं ऐसा कि जो इस, जो ताकतें हैं, जो असम तत्व हैं, असाम असामाजिक तत्व हैं, तो उनको समझना होगा और उनको चुना है तो अगर वो ये करेंगे तो उनको ये जानना चाहिए कि जिस तरह से bangladesh के संस्थापक की तोड़ी गई है, उसी तरह से आने वाले समय में उनकी भी तोड़ी जाएगी।
इनके पीछे बाहर की
आपको क्या लगता है कि आने वाले समय में क्या भारत में ऐसी परिस्थिति बन सकती है?
बिल्कुल, एक मिनट, बिल्कुल बन सकती है।
कैसे बनेगी?
जब तक हिंदू नहीं जागेगा तो ऐसी हुआ, ये आक्रोश रैली निकालने से कोई वो नहीं है।
नहीं,
जब तक हिंदू अंदर से नहीं जागेगा ना तब तक कुछ नहीं होगा। आज हमने आक्रोश रैली निकाल ली है, लेकिन फिर जाके कल चुपचाप बैठ जाएंगे। अरे उनकी तरह आओ निकल के, क्या बरसात देखते हो, क्या धूप देखते हो, आओ निकल के, जैसे वो निकल के आते हैं ऐसे हमें भी निकलना पड़ेगा। और मैं ये कह रही हूँ, जैसे संसद में बैठ के जो बोलते हैं ना विधर्मी वामपंथी जो बोलते हैं, वामपंथी बोलते हैं ना, हिंदू हिंसक है, हिंदू हिंसक नहीं है, हिंदू हिंसक होगा और जरूर होना चाहिए हिंदू को इस, क्योंकि हमारे जो देवी देवता हैं सबके हाथ में शस्त्र है हमारे।
विधर्मी, ये
जब हमारे पर विपत्ति आती है, देवी देवताओं को विपत्ति आई है, तब उन्होंने अपने हथियार उठाया। और आज हिंदी को जाग जाना चाहिए, अपना हथियार उठा लेना चाहिए। हमारे भगवानों के पास भी हथियार शस्त्र हैं, वो शस्त्र निकाल लेना चाहिए।
देवी बनना
और हम यहाँ की सरकार से, अपनी सरकार से कहना चाहते हैं, भारत सरकार से, हमारे हिंदुओं की रक्षा करें। हमारे देश में भी अगर आने वाले टाइम में ऐसा हुआ तो बहुत गलत होगा। हम चाहते हैं कि इन विधर्मियों का कुछ ना कुछ करना चाहिए, कोई ना कोई ऐसा वो निकालना चाहिए कि ये चुप रहे, अल्पसंख्यक हैं हम, मतलब ये लगा लीजिए अल्पसंख्यक ने हमारे ऊपर इतना वो कर रखा है, ये गलत चीज़ है। भारत माता की
जय।
क्या लगता है आपको क्या इस आक्रोश रैली से हिंदू जागृत होंगे?
आक्रोश रैली से तो हिंदू एकदम जागृत नहीं होगा। अगर जागृत होता तो ये नौबत ही नहीं आती आज। हिंदू को जागना बहुत जरूरी है। हम लोग इसी के लिए आह्लाद कर रहे हैं कि हर हिंदू अपने सीने में आग जलाए, अपने सीने में वो आग जलाए। हर भारतीय जो जितना भी है, जो भी रहता है, अपने आप को भारतीयता की पूरी अपनी नियम कानून के साथ वो अपने साथ में आए। अगर वो जब तक नहीं जागेगा तो एक एक हिंदू घर से बाहर निकाल कर मार दिया जाएगा और चुपचाप देखते रहते हैं। हिंदुओं में वो एकता आना बहुत जरूरी है। समय की अब मांग है कि हर हिंदू जागे, हर हर स्त्री के जो लोकलाज जाती है और पुरुष जो देखता रहता है, हंसता रहता है, शर्म नहीं आती है। लेकिन हमें स्त्रियों को भी आज किसी समय झांसी की रानी तलवार ली थी, आज हमें भी झांसी की रानी की तरह तलवार लेकर चलना होगा। हम हर स्त्रियों को मजबूती से खड़ा होना होगा। हम हमारी मुसीबतों के लिए खुद को मजबूत रहना होगा। हर समय अडिग रहे तभी हमारा देश मजबूत होगा। अगर ये सोचा है बरसात आ रही है, तूफान आ रहा है, ये कुछ भी हो रहा है, देखता रहता है। यहाँ hindustan में सबसे बड़ी कमी है कि अगर कोई पुरुष मरता है या कोई स्त्री मरती है तो देख के अनदेखा करके चल देते हैं, अरे अपन क्यों फंसे, समय की दुहाई देते हैं। अरे अब समय की दुहाई देने का समय नहीं है, अब ये समय अभी मजबूत बनाना है।
मरना तो एक दिन नहीं है।
समय ऐसा आ गया है कि हम अपने आप को अडिग खड़े रहें और देश के लिए, राष्ट्र के लिए हम हर पुरुष स्त्री जो भी है, hindustan को hindustan बना के रखना है। ये हमारा जाग नारा है, अलग है। और bangladesh में क्या है, bangladesh को तो हम खुद हम मजबूती देने के लिए एक ये कर दिया, इस तरीके से तो काम नहीं चलेगा, लेकिन उनके लिए पुरजोर शासन की तरफ से कोई ऐसी अनुशंसा की जाए, ऐसा कोई नियम किया जाए, वो हम हालांकि मोदी जी स्टेप उठा रहे हैं, उनके लिए सहायता पहुंचा रहे हैं। हाँ हाँ।